कैसे हो आप सब? आप सभी का वेलकम है आज की इस वीडियो में और बात करने वाले हैं करंट crypto market की सिचुएशन के बारे में, क्या मार्केट में हाल चल रहे हैं और क्या इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही हैं, सारी अपडेट आपके साथ कवर करेंगे, वो भी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले अगर आप मार्केट देखोगे रेड, बिल्कुल बिटकॉइन 16,500 के लेवल पे चल रहा है और 15,500 का जो एक बॉटम है वो बिटकॉइन ने ऑलरेडी हिट किया हुआ है। तो 16,500 कोई बड़ा नंबर नहीं है 15,500 के मुकाबले अगर हम देखें, एक यहाँ पे डंप जो है 15,500 को भी तोड़ देगा। तो जिस तरह से प्राइस इस बॉटम के बिल्कुल करीब करीब ही है, ज़्यादा ऊपर नहीं गया है, उस हिसाब से लग रहा है कि बिटकॉइन जल्दी आपको ये 15,500 भी तोड़ के दिखाएगा और 13-14 हज़ार है ना, ये भी हो सकता है फाइनल बॉटम, या इससे अगर नीचे जाएगा तो टेन टू ट्वेल्व थाउजेंड भी दिखेगा। तो जिस तरह से प्राइस बिटकॉइन की इसी लेवल पे घूम रही है, ये चीज़ तो क्लियर है कि मार्केट में कभी भी यहाँ पे कोई बैड न्यूज़ आती है तो सीधा बिटकॉइन 15,500 को ब्रेक कर देगा, 15,500 को, और बॉटम का ही वेट कर रहे हैं सभी, क्योंकि एग्जैक्ट बॉटम पे एंट्री अगर हो गई तो बल्ले बल्ले हो जाएगी कब, अगली बुल साइकिल, अगले बुल रन के लिए। तो बॉटम का वेट करें। डेफिनेटली जिस तरह से मार्केट अभी प्रेशर में दिख रहा है, आपको पता है एफटीएक्स का कोलैप्स हुआ, उसके बाद मार्केट में क्रैश आया और अभी तक उस क्रैश से उभर नहीं पाया है। ठीक है, थोड़ा टाइम ज़रूर लग सकता है, लेकिन रिकवरी भी हम देखेंगे मार्केट में। B N B two seventy eight dollar, दो सौ अस्सी डॉलर से नीचे आ चुका है, ये भी टू परसेंट डाउन है। इथीरियम बारह सौ सत्ताईस डॉलर, अब आपको एक इथीरियम की वैल्यू अट्ठानवे हज़ार पे देखने को मिल रही होगी, है ना। कभी एक लाख से ऊपर हो रहा है, कभी ninety four, ninety three thousand dollar पे भी, रुपीज़ पे भी जा रहा है, है ना। सोलाना थर्टीन डॉलर पे फिर से लेवल आ चुके हैं और फाइव परसेंट डाउन है। अगर हम डॉज कॉइन की बात करते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट सिक्स पे, और डॉज कॉइन कल elon musk ने बोला डॉज टू द मून, और ये डॉज कॉइन टू मून पे चला भी गया था, है ना। अब अगर आप देखो एक चीज़, इस बियर मार्केट के अंदर एक टोकन 87% का प्रॉफिट दे चुका है। और ये टोकन अगर आप देखोगे यहाँ पे, ये जो कॉइन है ये ट्रस्ट वॉलेट का टोकन है। बिल्कुल ये जो कॉइन है ट्रस्ट वॉलेट का कॉइन। आप देखो एक्सचेंजेस के कोलैप्स हो रहे हैं और बहुत सारी एक्सचेंजेस फिर से राडार पे चल रही हैं, वो भी कोलैप्स हो सकती हैं, होंगी या नहीं होंगी टाइम बताएगा। लेकिन अगर आपके फंड हैं उन एक्सचेंजेस के ऊपर आप जल्दी से विड्रॉ कर लें। कॉइन जो हमने crypto.com आपको बताया, गेट आयो बताया और हुआ भी बताया, सी जी एच, है ना, इन तीन एक्सचेंजेस में फंड है तो विड्रॉ कर लें, क्योंकि फंड को सेव रखना इस टाइम पे वो सबसे ज़्यादा बड़ी प्रायोरिटी है, जिस तरह से एफटीएक्स का कोलैप्स हुआ है। तो ऐसे में अगर आप देखो ट्रस्ट वॉलेट क्या है, एक डिसेंट्रलाइज्ड वॉलेट है, जैसे डेक्स हो गया ना, मेटामास्क हो गया, बहुत सारे ऐसे डिसेंट्रलाइज्ड वॉलेट हैं, उनके जो टोकन्स हैं उनके प्राइस बढ़ रहे हैं, जो वॉलेट्स हैं जो वॉलेट हैं उनके प्राइस यहाँ पे बढ़ रहे हैं उनके टोकन के, और उसी में एक है यहाँ पे 87-90% यहाँ पे जो है प्राइस बढ़ चुका है ट्रस्ट वॉलेट टोकन का, क्योंकि अब एक्सचेंजेस से कहीं ना कहीं फंड निकाल के लोग जो है वॉलेट्स को यूज़ कर रहे हैं, तो इस ऐसे में ही वॉलेट्स के जो टोकन्स हैं उनका प्राइस बढ़ रहा है और ये इस टाइम पे चांदी करवा रहे हैं अपने होल्डर्स की, जितने भी ये ट्रस्ट वॉलेट के टोकन्स हैं, मतलब जितने भी वॉलेट वाले जो टोकन्स हैं, जितने वॉलेट्स हैं उनके टोकन्स हैं, वो यहाँ पे अच्छा पंप कर रहे हैं, ठीक है। ओवरऑल मार्केट रेड में है। shiba inu भी देखेंगे तो zero point five time zero nine one three के लेवल पे चल रहा है, पॉलीगॉन 0.89 पे चल रहा है, तो थोड़ा सा प्रेशर मार्केट में है और जब तक एक फाइनल बॉटम हिट नहीं होता मार्केट ऊपर नहीं जाएगा, है ना। जिस दिन फाइनल बॉटम हिट कर लिया उस दिन कुछ बड़ा भी हो सकता है, उस बॉटम को हिट करके बिटकॉइन 2-3 हज़ार डॉलर भी ऊपर जा सकता है। इसीलिए आपके जो ऑर्डर्स हैं वो पहले ही लग जाने चाहिए ताकि जब मार्केट बॉटम पे आए तो आपकी एंट्री एग्जैक्ट बॉटम पे उसके आसपास भी बन जाए तो वो भी अच्छा है ना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे शिबेतोशी, जो शिबेतोशी नाकामोटो हैं, मतलब जो बिली मार्कस है, जो डॉज कॉइन के फाउंडर हैं, उनका एक अगर आप देखोगे यहाँ पे ट्वीट जो है वायरल हो रहा है और इसके अंदर क्या कहा है, शिबा इज़ फॉर मॉरन्स, मतलब shiba inu जो है वो मूर्ख लोगों के लिए है shiba inu. इस तरह का जो है स्टेटमेंट यहाँ पे बिली मार्कस जो डॉज कॉइन के कर्ता धर्ता हैं, जिन्होंने डॉज कॉइन को बनाया है, मार्केट में लेके आए हैं, elon musk Support करते हैं, ऐसे में ऐसा स्टेटमेंट देना कहीं ना कहीं, अगर आप देखो shiba inu आया ही डॉज कॉइन किलर बन के था, मतलब जब shiba inu मार्केट में आया था तो उसको डॉज कॉइन किलर ही कहा जाता था और डॉज कॉइन को किल करने का पूरा पूरा काम यहाँ पे किया है किसने, shiba inu ने। उसको बिल्कुल उसके पास आके बैठ गया shiba inu 1-2 साल के अंदर। और यही चीज़ जो है डॉज कॉइन के जितने भी अगर आप देखो जितने सपोर्टर थे एक टाइम पे जब elon musk Support करते थे, डॉज कॉइन का सिक्का चलता था मार्केट में, लेकिन जब से shiba inu आया, shiba inu ने यहाँ पे जो है डॉज कॉइन किलर के नाम से जैसे ही आया, shiba inu ने इतने बढ़िया रिटर्न दिए। क्योंकि देखो भैया, जिस कॉइन से बढ़िया रिटर्न मिलेगा ना, लोग उसमें इन्वेस्ट करेंगे ही करेंगे। और shiba inu इतना स्ट्रॉन्ग तो अब बन चुका है डॉज कॉइन के मुकाबले अगर हम देखें shiba inu ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। भले ही shiba inu का प्राइस नहीं बढ़ रहा, ठीक है, और बहुत नीचे आ चुका है, लेकिन जिस दिन बुल रन शुरू होगा, जिस दिन बुल साइकिल स्टार्ट होगी, जब shiba inu की जो एक कहते हैं ना बुलिश ट्रेंड शुरू होगा, वो फिर shiba inu को बहुत ऊपर लेके जाने वाला है। लेकिन इस तरह का स्टेटमेंट देना कि शिबा इज़ फॉर मॉरन्स, ये कहीं ना कहीं मुझे नहीं लगता कि shiba inu की कम्युनिटी यहाँ पे जो है चुप रहेगी। बहुत अच्छा रिप्लाई यहाँ पे जो है बिली मार्कस को भी मिलने वाला है, है ना। बाकी आपके क्या व्यूज़ हैं, आप क्या कहेंगे इनके इस स्टेटमेंट के ऊपर, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो हुआबी ग्लोबल भी यहाँ पे रडार पे आ चुकी है। जिस तरह की एक्टिविटीज़ हो रही है इन एक्सचेंजेस की, crypto.com, गेट आयो और Huobi Global addresses concern raise surrounding fake reserve snapshot. इन्होंने भी जो है अपना रिजर्व जो है, अगर आप देखो जो आ, बाकी एक्सचेंजेस शो कर रही हैं, Huobi released an asset snapshot of their reserve just prior to moving over ten thousand Ethereum out of snapshot wallet. तो इनका भी टेन थाउजेंड इथीरियम जो है सेंड करने का यहाँ पे जो है, अगर आप देखोगे ten thousand Ethereum being moved out of the Huobi thirty four wallet, है ना। और ये जो इन्होंने अपना जो है रिजर्व दिखाया है, प्रूफ ऑफ रिजर्व, इसके अंदर भी after Huobi release the asset snapshot of the asset reserve, ten thousand Ethereum was transferred from Huobi thirty four wallet to Binance. तो Binance के ऊपर चले गए दस हज़ार Ethereum and OKEx deposit wallet and the Huobi thirty four wallet which had fourteen thousand eight hundred and fifty eight Ethereum at the time of the snapshot. मतलब ये जो चीज़ें हो रही हैं, इथीरियम को ट्रांसफ़र कर लिया और ये सारे जो सिग्नल है ना, ये ठीक नहीं है एक्सचेंजेस के लिए, है ना। इसलिए हम कह रहे थे मॉर्निंग में भी कि हुआबी भी इस लिस्ट में आ चुकी है। आपको पता है crypto.com और गेट आयो का क्या चक्कर चल रहा है, तीन लाख बीस हज़ार इथीरियम गलती से ट्रांसफ़र कर दिए crypto.com ने। तो इतनी बड़ी गलती यार होती नहीं है, इतनी बड़ी जो है ट्रांसफ़र किया, इतना बड़ा अमाउंट ट्रांसफ़र किया और वो गलती से हो गया, तो ऐसा नहीं होता है। सब जो है यहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ है, तभी इन तीन एक्सचेंजेस से अभी आप फ़िलहाल दूर रहें। मैं ये नहीं कह रहा तीनों की तीनों दिवालियाँ हो जाएंगी, लेकिन अगर सारी चीज़ें ट्रैक पे आ जाती हैं, ठीक हो जाती हैं, फिर आप जो है डिपॉजिट कर सकते हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए दूर रहो और अपने फंड को सेफ रखो, ठीक है। तो हुआबी ग्लोबल का जो टोकन है ऑफिशियल, जो इनका खुद का कॉइन है, वो है HT कॉइन। अगर आप देखो चार सौ दो रुपये पे इसका प्राइस है, फोर परसेंट अभी डाउन चल रहा है, फाइव डॉलर के करीब जो है इसकी वैल्यू है। अगर पिछले सेवन डेज़ का देखोगे मार्केट डाउन ज़रूर गया है और ये भी फोर्टी टू परसेंट डाउन गया है। अगर हुआबी की प्रॉब्लम यहाँ पे बढ़ती है तो इस टोकन के ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ता हुआ दिखेगा। अगर आप HT token के अंदर इन्वेस्टेड हैं, आपके पास HT है, तो हुआबी की ऊपर आपकी नज़र होनी चाहिए। बाकी जो अपडेट रहेंगी हम आपको टेलीग्राम पे करते रहेंगे, ठीक है।
और ये भी 42% डाउन हो चुका है लास्ट सेवन डेज़ के अंदर। तो हम crypto.com की बात कर रहे थे, आपको पता है एफ टी एक्स दिवालिया हो गई, एफ टी टी का बुरा हाल हो गया, वो भी कहीं का नहीं रहा, डीलिस्ट कर दिया है Binance ने भी, मतलब डीलिस्टिंग का भी अपडेट आ चुका है, सब कुछ हो चुका है, आपको पता है वो। अब crypto.com भी यहाँ पे रडार पे चल रही है, तो इसका जो टोकन है, इसका जो कॉइन है वो 24% गिर चुका है और पिछले सात दिन में 50% गिर चुका है और पिछले 24 घंटे में 24% प्राइस टूट चुके हैं क्रोनोस के। अगर crypto.com भी यहाँ पे दिवालिया हुई तो ये भी आपको वन रुपी से नीचे या काफ़ी ज़ीरो ऐड करता हुआ दिख सकता है, नो डाउट, क्योंकि छः रुपये से सीधा सीधा सिक्स रुपये फिफ्टी से फोर रुपीज़ एटी एट पे आ चुका है। तो crypto.com की जो गलत ट्रांसफ़र किया है, जो जो एक सिग्नल, जो हिंट यहाँ पे मिल गया पहले ही, और उसकी वजह से प्रेशर में आ चुका है CRO कॉइन। अगर सब कुछ ठीक हो जाता है तो फिर ये रिकवर भी कर सकता है, लेकिन अगर चीज़ें बिगड़ती हैं crypto.com की तो उसका जो ये कॉइन है CRO, वो भी एफ टी टी बनने वाला है, ठीक है। तो जो भी अपडेट रहेंगी बाकी हम आपको करते रहेंगे, आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो बिल्कुल अगर आप देखो यहाँ पे जो वॉलेट्स हैं और वॉलेट्स के जो कॉइन्स हैं, आपको पता है एक्सचेंजेस पे जो चीज़ें चल रही हैं, बहुत सारे लोग अपने फंड्स को विड्रॉ करके वॉलेट्स पे शिफ्ट हो रहे हैं और वॉलेट्स के जो टोकन हैं वो बल्ले बल्ले कर रहे हैं अपने होल्डर्स की। वॉलेट्स वॉलेट्स का यूसेज बढ़ रहा है, तो डेफिनेटली अगर आप देखो सेफ पल जो एस एफ पी है जिसका कॉइन, वो भी यहाँ पे 72% ऊपर है, ट्रस्ट वॉलेट 75% और सी नाइन्टी एट का भी खुद का वॉलेट है, सी नाइन्टी एट कॉइन भी अगर आप देखो तीस परसेंट, डी वाई डी एक्स भी अगर आप देखोगे वो भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। तो जितने वॉलेट्स वाले कॉइन हैं वो यहाँ पे तगड़ा प्रॉफिट दे रहे हैं अपने होल्डर्स को, और जो वॉलेट्स का यूज़ बढ़ रहा है उसकी उसी वजह से जो है यहाँ पे आपको पंप देखने को मिल रहा है वॉलेट्स के जो कॉइन्स हैं उनका। तो जैसा कि आप सबको पता है crypto.com राडार पे चल रही है, नेक्स्ट एफ टी एक्स बन सकती है। और if you have fund on crypto.com please pay attention to the safety of your fund. बिल्कुल सेफ कर लीजिए, निकाल लीजिए फंड्स को। लेकिन अगर आप देखोगे यहाँ पे they hold a lot of Shiba Inu and C R O, जो खुद का इनका कॉइन है CRO, वो तो इस टाइम पे टैंक कर रहा है, मतलब काफ़ी अच्छा नीचे आ चुका है, देखो प्रॉब्लम में दिख रहा है। लेकिन इनके पास shiba inu सबसे ज़्यादा है, उन्नीस बीस परसेंट जो है हमने आपको बताया कि इनके रिजर्व के अंदर shiba inu की होल्डिंग्स हैं, ठीक है। यहाँ पे घबराने की ज़रूरत अभी नहीं है, है ना। shiba inu की होल्डिंग्स तो सबके पास हैं ऑलरेडी, लेकिन अगर आप देखो दे विड्रॉ 210 मिलियन, 210 मिलियन इन्होंने यूएसडीटी विड्रॉ किए from Binance before releasing the reserve, which is very strange. और इन्होंने क्या किया है, जब अपना रिजर्व शो किया है ना, जिसके अंदर आप बिटकॉइन तीस परसेंट देखते हो, shiba inu बीस परसेंट है, और उससे पहले इन्होंने 210 मिलियन यूएसडीटी को विड्रॉ किया Binance से रिजर्व शो करने से पहले। और ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो एक्टिविटी इन एक्सचेंजेस की हो रही है, यही एक्टिविटीज़ इनको जो है एक दायरे में लेके आ रही हैं, जो FTX को जो कुछ हुआ है कहीं ना कहीं अब जो है इन एक्सचेंजेस का भी नंबर हो सकता है। और shiba inu पे अभी कोई ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं है, है ना। ज़रूरी नहीं है कि shiba inu पे इम्पैक्ट पड़े, लेकिन हाँ अगर इतना बड़ा रिजर्व है इनके पास shiba inu का तो थोड़ा सा shiba inu पे ही फोकस करें। अगर crypto.com थोड़ा प्रॉब्लम में आता है, अगर ऐसा कुछ होता है, ये भी दिवालिया होता है, तो फिर चीज़ें और ख़राब होएंगी। सी CRO के लिए तो होएंगी होएंगी, लेकिन shiba inu पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा ये देखने वाली बात होगी। अगर हम यहाँ पे इनके वॉलेट्स की बात कर लें crypto.com की, 5 इथीरियम वॉलेट्स है ना, और 6 BTC wallet of crypto.com hold a total of 2.68 billion dollar of asset. मतलब 2 बिलियन डॉलर के इनके पास एसेट्स हैं 2.6 बिलियन डॉलर के, जिसके अंदर अगर आप देखो इंक्लूडिंग इक्यावन हज़ार तो इनके पास बिटकॉइन है जिनकी वैल्यू आठ सौ सत्तावन मिलियन डॉलर की है। अट्ठावन Trillion Shiba Inu यहाँ पे बहुत बड़ा नंबर है, 58 Trillion Shiba Inu की होल्डिंग्स हैं जो 531 मिलियन डॉलर के हैं, ये भी इनके पास हैं। तीन लाख चौंसठ हज़ार इथीरियम है, 184 मिलियन यूएसडीटी हैं, 88 मिलियन यूएसडीसी, 1.2 बिलियन CRO। और यहाँ पे अगर आप देखोगे कुछ और भी यहाँ पे इनके जो कॉइन्स हैं, जो होल्डिंग्स हैं, जो कुछ और कॉइन्स की होल्डिंग्स हैं वो आप देख सकते हो यहाँ पे। ये कुछ ऐसे कॉइन्स हैं, अगर crypto.com प्रॉब्लम में आया तो इन कॉइन्स पे भी जो है इम्पैक्ट पड़ सकता है। इलॉन है, डॉजिलॉन, लिंक, मैटिक, क्वेंट, डाई, माना, सैंड, CHZ, गाला, इंजन, BUSD, WBTC, hot, ये कुछ कॉइन्स की और होल्डिंग है इसके पास। नेक्स्ट अपडेट है हॉट कॉइन को लेके। Holo now on top 10 purchased token among 100 biggest Ethereum whale in the last 24 hour. तो हॉट कॉइन को 100 बिगेस्ट इथीरियम वेल्स ने जो है यहाँ पे खरीदा है, Holo coin, hot coin. Last and final में हम बात करेंगे रिच क्वैक की। रिच क्वैक की लगातार टोकन्स बर्न होते जा रहे हैं, ज़्यादा बर्निंग तो नहीं हो रही है लेकिन हो ज़रूर रहे हैं। Rich Quack has burn 16.2 trillion Quack, जिनकी वैल्यू 18,000 डॉलर्स की है इन द लास्ट 7 डेज। तो पिछले 7 दिन के अंदर 16 Trillion क्वैक रिच क्वैक जो है बर्न हो चुके हैं। तो आज की इस वीडियो करते हैं फ़िलहाल यहीं पे एंड। आगे जो अपडेट रहेंगी आपको मिलती रहेंगी। आप वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना, कोई भी अपडेट आपसे मिस नहीं होगा। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।